Radhe Radhe, नमस्कार। मैं आपकी एस्ट्रो दोस्त astrologer archana gupta. दोस्तों, हम सभी अपने जीवन में ऊपर उठना चाहते हैं। ऊपर उठने का तात्पर्य कि अपने जीवन में, लाइफ में जो परेशानियां हैं उन सभी से बाहर निकलकर एक अच्छी लाइफ जीना चाहते हैं। लाइफ में सभी का प्यार हो, हमारे अपने अपने साथ हो, किसी तरह की रोग बीमारियां हमारे पास ना हो, जो भी हम कमा रहे हैं वो हम सही मार्ग से कमा पाएं और जो भी हम मेहनत कर रहे हैं उसका हमें सही लाभ मिलना शुरू हो जाए। तो मैं डेली आपको ऐसे वीडियोस देती रहती हूँ, साथ में ऐसे वीडियोस भी देती हूँ जिसमें अमृत की बूंद और जादुई अक्षर मात्र एक मिनट के प्रयोग से आपका चंद्रमा बली हो जाता है। क्योंकि जब भी हमारा चंद्रमा नियंत्रित होता है तो यकीन मानिए ऐसे व्यक्ति ही जीवन में हमेशा तरक्कियां करती है। क्योंकि सबसे ज्यादा जो पीड़ित होता है हमारी कुंडली का वो है चंद्रमा। क्योंकि चंद्रमा हमारा मन, हमारा धन। जब हमारा मन नहीं अच्छा होता है तो हमारा धन भी हमसे दूर हो जाता है और जब हमारा मन अच्छा होता है तो धन भी हमारे पास विभिन्न रास्तों से आने लगता है। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रही हूँ कि महिलाओं के किस अंग को छूने से आपके किस्मत के दरवाजे खुल जाते हैं, भाग्य आपका साथ देने लगता है और कैसे आप तरक्की के रास्ते चढ़ने लगते हैं। राधे राधे, नमस्कार। मैं आपकी एस्ट्रो दोस्त astrologer archana gupta ज्योतिष के चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, मैं आपकी एस्ट्रोलॉजर यानी ज्योतिषी हूँ, न्यूमरोलॉजिस्ट हूँ, वास्तुशास्त्री हूँ, लाल किताब रीडर हूँ और साथ में ही आपका चेहरा और हाथ पढ़कर भी आपको बहुत कुछ आपके बारे में बता सकती हूँ, लेकिन उसके लिए तो आपको मुझसे पर्सनली कंसल्टेशन लेना होगा। दोस्तों, वीडियो शुरू करूँ से आप पहले आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि मेरे प्रतिदिन के वीडियो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों, महिलाएं जो हमारे जीवन में जितनी भी महिलाएं होती हैं वो या तो माँ हैं या बहन है या पत्नी है या बुआ है या दादी है, इन सभी का किसी ना किसी ग्रह से कनेक्शन होता है। माँ हुई तो आपकी चंद्रमा हो गई, दादी है तो आपकी चंद्रमा है, नानी है तो आपकी चंद्रमा है, आपकी बहन है तो आपकी बुध है, आपकी बेटी है वो बुध है, आपकी मौसी है वो बुध है और आपकी पत्नी है तो वो आपकी शुक्र है। तो महिलाओं के जरिए आपके तीन तीन ग्रह आपके बैलेंस होते रहते हैं।
अपने ग्रहों को हम बिना किसी पूजा पाठ कर भी महिलाओं का मात्र एक अंग छूने से भी बलि कर सकते हैं, क्योंकि जब भी हमारी कुंडली का चंद्रमा बली होता है, बुध अच्छा होता है और शुक्र अच्छा होता है तो जीवन में हम तरक्कियां करते हैं। कैसे? जब चंद्रमा अच्छा होता है तो हम खुश रहने लगते हैं, हर कार्य को सोच समझ कर करते हैं और जिस भी कार्य में हाथ डालते हैं उसमें हमें सफलता मिलती है। फिर साथ में बुद्धि का भी समावेश, क्योंकि बुद्धि हमारी तीक्ष्ण हो जाती है, हम अवसर को पहचान लेते हैं कि क्या हमारे लिए सही है और क्या गलत। फिर जो भी हम कार्य करते हैं वो सही होता चला जाता है। बहुत सारे लोग आपने देखा होगा कुछ करते हैं और कुछ करने जाते हैं और कुछ कर कर आ जाते हैं, तो ऐसे लोगों का बुध खराब होता है। बुध खराब है तो आप चीज़ें भूलने लगते हैं, आज कुछ करने जा रहे थे कल कुछ और करने लगते हैं, चीज़ें भूलने लगते हैं। आपका बुध खराब होता है तो आपके अंदर मैनेजमेंट की क्षमता कम हो जाती है, व्यापार चलाने की आपके अंदर क्षमता कम हो जाती है, आपके जो जॉब बिजनेस है उसमें भी आपको तरक्कियां रुक जाती है, क्योंकि बुध मैनेजमेंट का कारक है, वाणी का भी कारक है। अगर आपकी वाणी अच्छी होती है तो लोग सबसे अट्रैक्ट होकर आपके पास आते हैं, और जब आपकी वाणी थोड़ी हार्श होती है या कड़क होती है या थोड़ी सी आ, बोलूँ जिसको कि मैं थोड़ी रूखी होती है, तो कोई भी आपसे जुड़ना नहीं चाहता है। तो इस तरह से आप अपनी बुद्धि को ठीक कर लेते हैं। फिर रही शुक्र, शुक्र जो कि आपके जीवन में वैभव लाता है, आपको धन आकर्षण दिलाता है, धन के मार्ग खोलता है, क्योंकि जब भी आपकी कुंडली का शुक्र और मंगल खराब होता है आप कर्ज के दलदल में फंसते चले जाते हैं, अपने ही पैसे को आप बत्ती लगाते चले जाते हैं, अपने ही कामों से गलत गलत काम होते जाएंगे। कोई किसी ने भी आपको आइडिया दिया, आपने पैसा लगा दिया और वो गया, आपका पैसा फंस जाता है। कहने पर आप लोगों के पैसे लगाने लगते हैं और पैसा आपका डूबता चला जाता है। जब भी शुक्र की युति, शुक्र और मंगल की युति और वो भी पीड़ित अवस्था में हो, तो ऐसा आपके साथ होता ही होता है। पत्नी का भी साथ आपको भरपूर नहीं मिलता है। तो ये ग्रहों की युतियां आपसे करा दी जाती हैं और फिर उस पर कहीं दृष्टि पड़ जाए शनि की या राहु की तो बेड़ा गर्क करा देती है। फिर तो आपके लिए ऐसे ऐसे आपको समस्याएं जीवन में आने लगती कि परेशान है। जो पत्नी आपको बहुत प्यार करती थी, बहुत आपकी इज्जत करती थी, आज आप कल वो आपसे तलाक मांग रही है, वो आपसे आपके साथ में रहना ही नहीं चाहती, आपको भी वजह नहीं पता है। बहन जो अब तक आपकी बहुत अपनी थी, आज वो आपके ही कुछ कामों से ऐसा हो गया कि आपसे अब बात ही नहीं करती है, तो यानी कि आपका बुध खराब हो गया। माँ है आपसे रूठी हुई है तो आपका चंद्रमा खराब हो गया। तो क्यों ना आपने इन तीनों ग्रहों को हम बैलेंस कर लें। इन ग्रहों को बैलेंस करना भी इतना कोई मुश्किल काम नहीं है, क्योंकि लक्ष्मी इन तीनों के चरणों से ही आती है हमारे घर में। जब भी इनकी ब्लेसिंग्स आपको मिलती रहती है, इनकी दुआएं आपको मिलती रहती हैं, आपके जीवन में आप तरक्कियां करते रहते हैं, क्योंकि ये तीनों के तीनों ग्रह चतुर्थ भाव में जाकर मजबूत हो जाते हैं, पक्के घर के हो जाते हैं। यहाँ पर शुक्र बैठा हो, बुध बैठा हो, चंद्रमा बैठा हो, उच्च का समान फल देता है, और जो ग्रह उच्च का होगा तो उसके तो आपको लाभ मिलने ही मिलने। तो आपको अपने जीवन में आप चाहते हैं कि हमेशा अपने जीवन में तरक्कियां करते रहें, तो महिलाओं का एक अंग जो है उनके पैर, हमेशा पांव हाथ लगाते रहिए।
घर की माँ के विशेष रूप से अगर आप पैर हाथ लगाते हैं, अपनी घर की बेटी के, अपनी बहन के पांव हाथ लगाकर आशीर्वाद लेते रहते हैं, उस व्यक्ति को जीवन में कभी भी कठिनाइयों का सामना नहीं करना पड़ता है, कभी भी उसे नीचा नहीं देखना पड़ता। तो अगर डेली आप अपनी माँ के पैर छूते हैं तो यकीन मानिए कि सारा स्वर्ग आपके चरणों में है, माँ के चरणों में चंद्रमा बलि हो जाता है। और पैर छूने की विधि कोई साधारण विधि नहीं है कि आप गए और आपने ऐसे ही उनके घुटने छू लिए और आप चले आए। ये पैर छूने की विधि नहीं है। आपको पैर छूने हैं, आप माँ के छू लीजिए, अपनी बहन के छू लीजिए, कोई विधवा स्त्री है उसके छू लीजिए, कोई माँ समान बुजुर्ग महिला है, आपकी कोई दादी है, नानी है, आपके परिवार में, आपके आस पड़ोस में ऐसी कोई बुजुर्ग महिला है, उनके पैर। और देखिएगा जैसे ही आप पैर छुएंगे वो आपको भर भर कर आशीर्वाद देना शुरू करेंगे। तो पैर छूने की विधि क्या है कि आपको साधारण ऐसे करके ऐसे करके आपको उनके घुटने नहीं छूने हैं, आपको उनको छूने हैं नाखून। जो महिलाओं के नाखून होते हैं और विशेष रूप से पैर का नाखून, उससे आपको उनकी आशीर्वाद जो वो दे रहे हैं उसका पूरा भरपूर फायदा मिले। तो अपनी जो आपकी तर्जनी उंगली है, ये आपकी बृहस्पति की उंगली है और माँ होती है चंद्रमा। तो जब आप उनके, या जो विधवा महिला है वो भी चंद्र और मंगल की युति से होती है, बहन है वो बुध है, तो आपने दोनों अपनी अनामिका उंगली को उनके चरणों पर, उनके अंगूठों पर रख दीजिए और आशीर्वाद जब तक वो दे रही हैं तब तक उन्हें रखे रखिए, उसके बाद उठाकर अपने मस्तक पर, अपने हृदय पर जरूर लगाइए। ये है चरण छूने की सही विधि, क्योंकि इससे जो आपने उनके पैरों को छुआ एक मिनट आधा मिनट, तो आपकी उंगलियों में उनकी वो पॉजिटिव एनर्जी जो उन्होंने आपको आशीर्वाद दिया, इन उंगलियों के माध्यम से आपके मस्तक पर और आपके हृदय पर बस गया। फिर आप देखिएगा कि जीवन में कैसे तरक्कियां होने लगेंगी। अब बहुत सारे लोग तो कहेंगे उनकी माँ नहीं है, कोई बात नहीं है। आप किसी मंदिर में जाते हैं, कोई पंडितानी बैठती होंगी, वो आपके पड़ोस में कोई महिला होंगी बुजुर्ग जो आपको माँ समान होंगी, उनके। और कभी भी आपकी माँ आपसे नाराज है तो यकीन मानिए कि अपने हाथों से आप अपने धन का नुकसान कर रहे हैं। तो माँ को मनाना कोई इतना भी मुश्किल नहीं है। अपनी माँ को अगर दूर रहती हैं आपसे तो कम से कम हफ्ते में या दिन में, अगर आपके लिए पॉसिबल है तो दिन में एक बार सिर्फ हेलो माँ कैसी हो, क्या खाया, इतनी ही बात करेंगे तो माँ का आशीर्वाद भर भर कर आपको मिलता रहेगा। जीवन में कभी भी आपको चंद्रमा के किसी भी दोष का सामना नहीं करना पड़ेगा, चाहे वो आपकी कुंडली में शनि विष दोष लगा हो, राहु चंद्र की युति हो, चंद्र केतु की युति हो, या फिर केमद्रुम योग क्यों ना लगा हो, या फिर पाप कतरी दोष में क्यों ना चंद्रमा फंसा हो, फिर भी आपको आशीर्वाद के जरिए चंद्रमा आपका शुभ होता चला जाएगा। लाइफ में आप तरक्कियां करते जाएंगे, करोड़पति अरबपति बनने में कोई नहीं रोक सकता। देखिए मैं कहती क्यों हूँ, मैं कहती हूँ कि बोलिए, हर व्यक्ति अगर लखपति करोड़पति होगा तो लाइफ में हमें अपनी लग्जरी जीने में इतना तो हमारा अधिकार है, होना चाहिए। अब लोगों ने कहा, किसी ने मुझे कमेंट लिखा था कि मैम सब करोड़पति होंगे तो गरीब कौन होगा, आप ज्यादा होंगे कोई दूसरा कम होगा, और उस पर भी पैसा आ रहा है तो आपको बुरा क्यों लग रहा है भाई? आपको तो खुश होना चाहिए। हमेशा अपने से ऊपर वालों को देखिए, आप जल्दी तरक्की कर जाएंगे। सो दोस्तों, इस वीडियो को बहुत पॉजिटिविटी लीजिए, कीजिए और कितना लाभ मिला है मुझे कमेंट में ज़रूर लिखिए। इसके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और कमेंट में जय माता दी, राधे राधे अवश्य लिखें। वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें सोशल मीडिया पर अपने सोशल मीडिया के फ्रेंड्स को। कुंडली का विश्लेषण कराना चाहते हैं जीवन में चले किसी भी समस्या के सरल निदान के लिए तो आप व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं और कॉल भी के जरिए भी जान सकते हैं क्या है प्रक्रिया, क्या है प्रोसीजर हमसे जुड़ने का, क्योंकि यहाँ कुछ नॉमिनल सी फीस रखी गई है, उस फीस को देने के बाद ही आपको अपॉइंटमेंट मिलता है। धन्यवाद दोस्तों।